नमस्कार, जय हिंद। मेरा नाम है सुजीत पांडे, आप देख रहे हैं ऑल Exam Guide Guru का यूट्यूब चैनल। यहां पर आपके लिए पिछले एक साल से बार बार पूछे गए सुपर करंट अफेयर्स के क्वेश्चन लेकर आए हैं जो आपको आने वाले एग्जाम में आएंगे। ये क्वेश्चन आप रट लेना, याद कर लेना। करंट अफेयर्स स्ट्रॉन्ग करनी है, कम समय में ज़्यादा क्वेश्चन करने हैं तो सबसे पहले अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लो। यहाँ पर आपको जीके साइंस करंट अफेयर्स मिलेगा। एक मिलियन की फैमिली हमारी, आपको कहीं ना कहीं फायदा होने वाला है। सबसे पहले सभी मिलकर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को कर दीजिएगा लाइक। सुपर फास्ट करेंगे हम रिवीजन करंट अफेयर्स। करें स्टार्ट। पहला क्वेश्चन, किस मुख्यमंत्री ने एक राष्ट्रीय मिशन जिसका नाम था मेक इंडिया नंबर वन की शुरुआत की? तो अरविंद केजरीवाल, जो कि दिल्ली के आपके मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने make India, make in India अलग है, ये क्या नाम है इसका? Make India number one, India को नंबर एक बनाना है। अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर दो, उत्तर प्रदेश में पर्यटन के विकास के लिए उत्तर प्रदेश इको पर्यटन विकास बोर्ड जो है का गठन किया गया। इस बोर्ड के अध्यक्ष कौन होंगे? तो उत्तर प्रदेश में इको पर्यटन विकास बोर्ड, इसके अध्यक्ष आपके मुख्यमंत्री रहेंगे और अभी योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री हैं तो यही रहेंगे। क्वेश्चन नंबर बढ़ते हैं तीन पर। क्वेश्चन नंबर तीन में आपसे पूछा गया है कि एशिया की सबसे पुराने फुटबॉल टूर्नामेंट जो था आपका डूरंड कप, आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि डूरंड कप किस खेल से संबंधित है, तो याद रखना फुटबॉल से। इसका एक सौ इकतीसवां संस्करण की मेजबानी करने वाला राज्य कौन था? तो पश्चिम बंगाल, असम और मणिपुर में डूरंड कप दो हज़ार बाईस जो एक सौ इकतीसवां संस्करण है वो होगा। जिसने मिस इंडिया अवार्ड दो हज़ार बाईस का खिताब अपने नाम कर लिया है तो शीनी शेट्टी जी, सीनी शेट्टी जी ने मिस इंडिया अवार्ड दो हज़ार बाईस का खिताब अपने नाम कर लिया है। अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में जिस राज्य सरकार ने राज्य की महिलाओं के लिए नारी को नमन योजना शुरू की है, हिमाचल प्रदेश सरकार ने नारी को नमन योजना शुरू की है। भारत का सबसे बड़ा तैरता सौर ऊर्जा संयंत्र एनटीपीसी द्वारा किस राज्य में पूरी तरीके से चालू कर दिया गया है? तो तेलंगाना में है अभी फिलहाल। देखो और भी बन रहे हैं, लेकिन अभी फिलहाल जो है तैरता हुआ सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र एनटीपीसी द्वारा चालू किया गया तेलंगाना में। अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में जारी विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक दो हज़ार बाईस, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स दो हज़ार बाईस में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो भारत को एक सौ पचासवां स्थान प्राप्त हुआ है। हाल ही में जारी फीफा विश्व रैंकिंग में भारतीय फुटबॉल टीम कौन से नंबर पर रही है? तो एक सौ चारवें नंबर पर रही है। ड्रोन स्टार्टअप गरुड़ एयरोस्पेस ने जिस देश में अपना पहला एयरोस्पेस प्लांट स्थापित करने के लिए हिलसे ग्लोबल के साथ समझौता किया है, तो गरुड़ एयरोस्पेस ये मलेरिया में अपना पहला प्लांट स्थापित करेगा। अंतर्राष्ट्रीय एमएसएमई दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 27 जून को मनाया जाता है। वह वह खिलाड़ी जिसने 26 जून 2022 को टी ट्वेंटी क्रिकेट में विकेट लेने वाले पहले भारतीय कप्तान बनकर इतिहास रच दिया, तो पहला भारतीय कप्तान है हार्दिक पंड्या, जिन्होंने टी ट्वेंटी क्रिकेट में विकेट भी लिया हुआ है। मध्य प्रदेश ने बेंगलुरु में रणजी ट्रॉफी 2022 जो 21-22 के फाइनल में 41 बार की चैंपियन मुंबई को कितने विकेट से हराया? तो याद रखना मध्य प्रदेश पहली बार जीता है रणजी ट्रॉफी। रणजी ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? क्रिकेट से संबंधित है। और मुंबई को हराया और मुंबई टोटल 41 बार जीत चुका है रणजी ट्रॉफी, याद रखना। हाल ही में जिस राज्य ने वाहन निगरानी प्रणाली हेतु सुरक्षा मित्र परियोजना शुरू की है, तो केरल राज्य ने सुरक्षा मित्र परियोजना शुरू की है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्यूएस बेस्ड स्टूडेंट सिटीज 2023 के अनुसार दुनिया भर के छात्रों के लिए रहने के लिहाज से भारत में सर्वोच्च रैंक वाला शहर कौन सा है? तो छात्रों के रहने के हिसाब से मुंबई सबसे पहले, मतलब भारत में पहले नंबर पर है मुंबई। दीपक पूनिया ने किर्गिस्तान के बिश्केक में अंडर 23 एशियाई कुश्ती प्रतियोगिता में कौन सा पदक जीता है? तो कांस्य पदक जीता है दीपक पूनिया। पूछा जा सकता है दीपक पूनिया किस खेल से संबंधित है, तो याद रखना ये कुश्ती से संबंधित हैं। डेयरी और पशुपालन मंत्रालय ने 28 जून 2022 को किस शहर में one health pilot project launch किया है? तो बेंगलुरु में वन हेल्थ पायलट प्रोजेक्ट को लॉन्च किया गया है। डीआरडीओ और भारत सेना, भारतीय सेना ने जिस राज्य में anti tank guided missile ATGM का सफलतापूर्वक परीक्षण किया, तो महाराष्ट्र में एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया। महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो औरंगाबाद जिले का नाम अब रहेगा संभाजीनगर। अंतर्राष्ट्रीय क्षुद्र ग्रह दिवस कब मनाया जाता है? तो 30 जून को अंतर्राष्ट्रीय क्षुद्र ग्रह दिवस मनाया जाता है। हाल ही में जिस मंत्रालय ने मासिक भत्तों के विवरण के लिए पेरोल ऑटोमेशन का उद्घाटन किया, जो भारतीय तटरक्षक बल के हेतु एक स्वचालित वेतन भत्ता मॉड्यूल है, तो रक्षा मंत्रालय ने तटरक्षक बल के लिए एक स्वचालित जो है वेतन एवं भत्ता मॉड्यूल जारी किया है। नवीनतम जो है लैंसेट अध्ययन के अनुसार वाहनों की तीव्र गति को रोकने हेतु उठाए गए कदम में देश में सालाना बीस हजार लोगों की जान बच सकती है। तो ये भारत के लिए ये निकाला गया है कि वाहनों की तीव्र गति को रोकने के लिए यदि आप कदम जो उठाए हैं, उठाए यदि हमारा देश भारत, तो सालाना बीस हजार लोगों की जान जो है बच सकती है। नीरज चोपड़ा ने हाल ही में अपना जो है डायमंड लीग में शानदार प्रदर्शन करते हुए कौन सा पदक जीता था?
तो डायमंड लीग में शानदार प्रदर्शन करते हुए रजत पदक अपने नाम किया नीरज चोपड़ा ने। दोस्तों एक जरूरी सूचना, आप लोग बोल रहे थे पीडीएफ तैयार करने के लिए, हमने करंट अफेयर्स की भी पीडीएफ तैयार कर ली है, जिसमें आपको पिछले एक साल के 400 करंट अफेयर्स और पिछले दो साल के 400, टोटल 800 करंट अफेयर्स ये वर्तमान में कौन क्या की बिल्कुल अपडेटेड लिस्ट आपकी सितंबर तक की, इसके बाद ब्रांड एम्बेसडर की लिस्ट और सीएम राज्यपाल की लिस्ट, मतलब करीब करीब आपके 1000 से भी ज्यादा बिल्कुल अपडेटेड क्वेश्चन है। जिसको ये पीडीएफ चाहिए नीचे दिए गए नंबर पर कॉल कर लेना, व्हाट्सएप के थ्रू आपको पीडीएफ मिल जाएगी। पचास रुपए की पीडीएफ है, पचास रुपए आपको फोन पे, गूगल पे या पेटीएम के माध्यम से कर सकते हैं। जीके की भी पीडीएफ बनाई हमने दस हजार एमसीक्यू की, दस हजार जीके के एमसीक्यू एक साथ पिछले तीस साल से आए हुए, उसकी भी पीडीएफ आपको व्हाट्सएप पर मिल जाएगी। सौ रुपए की पीडीएफ है, जिसको भी वो पीडीएफ चाहिए आप हमें फोन पे, गूगल पे, पेटीएम के माध्यम से नीचे दिए गए नंबर पर कॉल करके बात कर लो। पीडीएफ की जानकारी जिसको भी चाहिए नीचे दिए गए नंबर पर या व्हाट्सएप कर लो या कॉल कर लो, आपको जानकारी मिल जाएगी। राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस कब मनाया जाता है? तो एक जुलाई को राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय संसदीय दिवस कब मनाया जाता है? तो तीस जून को अंतर्राष्ट्रीय संसदीय दिवस मनाया जाता है। हाल ही में जिस राज्य ने छोटे पैमाने पर कुटीर उद्योग विकसित करने हेतु जलकुंभी, जलकुंभी पता है आपको, ये जली खरपतवार पौधा है, का उपयोग करके एक उत्कृष्ट उदाहरण स्थापित किया है। तो कुटीर उद्योग विकसित करने के लिए जलकुंभी का भी यूज किया है पश्चिम बंगाल ने। यूरोपीय संघ के बारे में बात हो रही है कि यूरोपीय संघ की कार्यकारी शाखा यूरोपीय आयोग, जिसको ईसी बोलते हैं, में जिस साल तक पूरे यूरोप में कीटनाशकों के उपयोग को आधा करने के लिए एक मसौदा कानून बनाई कि जो कीटनाशक का उपयोग हो रहा है उसको आधा करने वाली है यूरोपीय संघ, तो 2030 तक कीटनाशकों के प्रयोग को आधा कर दिया जाएगा। Drugs controller general of India DG DCGI ने हाल ही में जितने साल के बच्चों के लिए सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया की कोविड नाइन्टीन जो वैक्सीन है कोवैक्स को मंजूरी दे दी है, तो सात से बारह साल के बच्चों को अब कोवैक्स लग सकता है हमारे भारत में, इंडिया में। वह देश जिसने बेलारूस को इस्कंदर एम मिसाइल सिस्टम स्थानांतरित करने की घोषणा की है, तो बेलारूस को इस्कंदर एम मिसाइल सिस्टम रूस जो है वहां पर रख रहा है। क्यों रख रहा है सभी को पता है, यूक्रेन से युद्ध चल रहा है इसलिए। राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस कब मनाया जाता है? तो उनतीस जून को राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस मनाया जाता है। केंद्र सरकार जो है जिस तारीख को सिंगल यूज प्लास्टिक के उपयोग पर जो है प्रतिबंध लगाने के लिए तैयार है, तो एक जुलाई से लग चुका है प्रतिबंध, प्रतिबंध। जो भी सिंगल यूज प्लास्टिक होती है ना, पॉलिथीन, आप लोगों ने देखा होगा पॉलिथीन वगैरह भी बैन हो गई। आप मार्केट जाते होंगे तो कई लोग बोलते होंगे भैया पॉलिथीन नहीं है, बैन हो चुकी है। शाहपुर जी पालोनजी ग्रुप ने जिस अध्यक्ष का हाल ही में निधन हो गया है, तो आपके पालेनजी मिस्त्री हैं, ये इस ग्रुप के अध्यक्ष थे, इनका हाल ही में अभी निधन हो गया है। अगला क्वेश्चन, झारखंड और आंध्र प्रदेश के बाद जो राज्य यूरेनियम खनन में प्रवेश करने वाला तीसरा राज्य बन गया है, तो यूरेनियम खनन में खनन में झारखंड और आपका आंध्र प्रदेश के बाद राजस्थान ने भी प्रवेश कर लिया, यूरेनियम खनन करने लगा है। वह देश जिसने अंतरिक्ष में ठोस ईंधन वाला रॉकेट जुलजना लॉन्च किया है, तो ईरान ने अंतरिक्ष में एक ठोस ईंधन वाला रॉकेट जुलजना लॉन्च किया है। हाल ही में जिस क्वेश्चन ऊपर निकल गया, एक सेकंड रुकिए। हाल ही में जिस राज्य सरकार ने जगन्ना अम्मा वोडी योजना के तहत छह हजार छह सौ पंचानवे करोड़ रुपए जारी किए, तो जगन्ना, जगन्ना अम्मा वोडी योजना के तहत छह हजार छह सौ पंचानवे करोड़ आंध्र प्रदेश ने जारी किए हैं। Federation of international cricketers association की पहली महिला अध्यक्ष कौन बन गई हैं? तो लीसा स्टालेकर ये पहली महिला अध्यक्ष बन चुकी हैं। Federation of international cricket association की बात हो रही है। असम राज्य सरकार ने राज्य का सर्वोच्च नागरिक सम्मान असम वैभव निम्न में से किसे प्रदान करने की घोषणा की है? तो रतन टाटा को असम का सर्वोच्च पुरस्कार असम वैभव मिल रहा है या मिल चुका होगा। वॉल्ट डिज्नी ने अपने अंठानवे साल के इतिहास में पहली बार किस महिला अध्यक्ष की नियुक्ति की है? तो वॉल्ट डिज्नी में अंठानवे साल से अभी तक कोई भी महिला अध्यक्ष नहीं रही है। सूजन अर्नोल्ड को इन्होंने महिला अध्यक्ष के रूप में चुना है, बनाया है। जिस राज्य सरकार ने हाल ही में चार धाम देवस्थानम प्रबंध अधिनियम को वापस ले लिया है, तो चार धाम देवस्थानम प्रबंध अधिनियम को उत्तराखंड ने वापस ले लिया है। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया है अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांग जन दिवस कब मनाया जाता है? तो तीन जन तीन दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांग जन दिवस मनाया जाता है। इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट की ताजा रिपोर्ट के अनुसार दुनिया का सबसे महंगा शहर कौन सा है? तो तेल अवीव ये दुनिया का सबसे महंगा शहर बन चुका है। फॉर्च्यून इंडिया ने भारत की 50 सबसे शक्तिशाली महिलाओं की सूची जारी की है। इस लिस्ट में प्रथम स्थान पर कौन है? तो सबसे पहले स्थान पर निर्मला सीतारमन जी हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया आपसे, ऊपर निकल गया, रुक जाओ। जिस राज्य सरकार ने हाल ही में विद्या दीवेना योजना लॉन्च की है, तो आंध्र प्रदेश सरकार ने विद्या दीवेना योजना लॉन्च की है, याद रखना। विश्व एथलेटिक्स ने जिसको women of the year award से सम्मानित किया है, तो अंजू बॉबी जॉर्ज को वुमेन ऑफ the year से नवाजा गया है, सम्मानित किया गया है। किसके द्वारा? विश्व एथलेटिक्स के द्वारा। राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस, नेशनल पॉल्यूशन कंट्रोल डे कब मनाया जाता है? तो 2 दिसंबर को मनाया जाता है। स्काई रूट एयरोस्पेस ने भारत के पहले निजी तौर पर निर्मित क्रायोजेनिक रॉकेट इंजन का परीक्षण किया, उसका नाम क्या है? तो भारत का पहला निजी तौर पर निर्मित क्रायोजेनिक रॉकेट इंजन है, उसका नाम है धवन वन। अरुणाचल प्रदेश की बात हो रही है, ने अभी हाल ही में भारत का जो पहला प्रामाणिक जैविक फल लॉन्च किया है, तो कीवी भारत का पहला प्रामाणिक जैविक फल लॉन्च किया गया है अरुणाचल प्रदेश के द्वारा।
जिस मशहूर फुटबॉलर ने रिकॉर्ड सातवीं बार सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर का खिताब अपने नाम किया है तो लियोन मेसी। मेसी और रोनाल्डो में आपको पता है बहुत ज़्यादा फेमस फुटबॉलर हैं ये दो, बच्चे बच्चे को पता होगा जो फुटबॉल नहीं खेलता उसको भी <clears throat> ये दो नाम याद रखना। तो मेसी को मिला है रिकॉर्ड सातवीं बार सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर फुटबॉल का खिताब। अरुणाचल प्रदेश सरकार ने जिस फिल्म अभिनेता को राज्य का नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया है तो संजय दत्त को नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया है राज्य का अरुणाचल प्रदेश सरकार ने। हाल ही में जिस राज्य ने पुलिस के कॉल पुलिस राज्य के पुलिस ने call your cop mobile app launch किया है तो कॉल your cop मतलब पुलिस को कॉल कीजिए मोबाइल ऐप के द्वारा, नागालैंड ने ये जो है सुविधा लॉन्च की है। विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है तो 1 दिसंबर को। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें आपसे पूछा गया है कि भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण एनएचएआई ने हाल ही में जो एक्सप्रेसवे के निर्माण का प्रस्ताव रखा है तो गोरखपुर सिलीगुड़ी एक्सप्रेसवे का प्रस्ताव का जो है निर्माण का प्रस्ताव रखा है। भारतीय पर्वत पर्वतारोहण फाउंडेशन की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है तो हर्षवंती बिष्ट सबसे पहली महिला अध्यक्ष बनी है पर्वतारोहण फाउंडेशन की, भारत की। हाल ही में जिस राज्य ने स्ट्रीट प्रोजेक्ट योजना शुरू की है तो केरल राज्य सरकार ने स्ट्रीट प्रोजेक्ट योजना शुरू की है। जिस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री तीर्थ यात्रा योजना में पाकिस्तान के करतारपुर साहिब और तमिलनाडु के वेलनकन्नी चर्च को जोड़ने का घोषणा की तो दिल्ली सरकार अब मुख्यमंत्री तीर्थ योजना के तहत करतारपुर साहिब भी भेजेगी लोगों को जिसको जाना है, और साथ ही साथ तमिलनाडु के वेलनकन्नी चर्च भी भेजेगी। भारत के जो स्पिनर भारत के लिए सबसे ज्यादा विकेट लेने के मामले में अनिल कुंबले एवं कपिल देव के बाद तीसरे नंबर पर पहुंच गए हैं तो रविचंद्रन अश्विन पहुंच गए तीसरे नंबर पर। भारतीय रेलवे ने जिस राज्य में दुनिया का सबसे ऊंचा 141 मीटर रेलवे ब्रिज का निर्माण किया कर, कर रहा है तो मणिपुर में हो रहा है अभी। जिस राज्य की कैबिनेट ने देश की पहली साइबर तहसील बनाने के प्रस्ताव को पास किया है तो मध्य प्रदेश सरकार ने देश की पहली साइबर तहसील बनाने का प्रस्ताव पास कर लिया है। Global observatory on donation and transplantation की रिपोर्ट के अनुसार भारत के जिन भारत जिस देशों के बाद अंगदान में विश्व में तीसरे नंबर पहुंच गया है तो भारत जो है अमेरिका पहले नंबर पर, फिर चीन तीसरे नंबर पर भारत पहुंच गया अंगदान के मामले में। किन देशों ने त्रिपक्षीय तटरक्षक अभ्यास दोस्ती के पंद्रहवें संस्करण का मालदीव में आयोजन किया? तो श्रीलंका, भारत और मालदीव के बीच में हुआ है क्या एक अभ्यास, उसका नाम है दोस्ती अभ्यास, याद रखना दोस्ती अभ्यास श्रीलंका, भारत, मालदीव। राष्ट्रीय दुग्ध दिवस कब मनाया जाता है? 26 नवंबर को राष्ट्रीय दुग्ध दिवस मनाया जाता है। हाल ही में जिस देश ने आम जनता के लेदर कोट पहनने व इसकी बिक्री पर रोक लगा दी है, तो उत्तर कोरिया ने आम जनता के लेदर कोट पहनने और उसकी बिक्री पर रोक लगा दी है। वायु गुणवत्ता ट्रैकर आईक्यू एयर के अनुसार वायु प्रदूषण से प्रतिवर्ष कितने लाख लोगों की अकाल मृत्यु हो जाती है? तो लगभग 70 लाख लोगों की अकाल मृत्यु हो जाती है। स्वीडन की जिस पहली महिला प्रधानमंत्री को पद संभालने के कुछ घंटे बाद इस्तीफा देना पड़ा, तो उनका नाम था आपका मैगडालेना एंडरसन। इनको स्वीडन की ये प्रधानमंत्री बनी और कुछ समय बाद, कुछ घंटे बाद ही इनको इस्तीफा देना पड़ा। अगला क्वेश्चन देखिए, वह राज्य जिसने 3 राजधानी वाले विधेयक को निरस्त कर दिया, तो आंध्र प्रदेश ने। महिलाओं के खिलाफ हिंसा के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तो 25 नवंबर को मनाया जाता है। मध्य प्रदेश सरकार ने पाताल पानी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या रख दिया है? तो टंटिया मामा रेलवे स्टेशन नाम रख दिया है पाताल पानी रेलवे स्टेशन का। यूएई के साथ जिन दो अन्य देशों ने जलवायु संकट से निपटने के लिए क्षेत्रीय सहयोग पर अपनी सहमति जताई है, तो यूएई, जॉर्डन और इजरायल ने जलवायु संकट से निपटने के लिए क्षेत्रीय सहयोग पर सहमति जता दी है। अगला question, one pension one one nation one ration card, माफ कीजिएगा, one nation one ration card मतलब एक देश एक राशन कार्ड होगा आपका, जो कहीं भी आप उसको यूज कर सकते हो। योजना से जुड़ने वाला आखिरी राज्य कौन बन गया है? तो असम आखिरी राज्य बन गया है। वह देश जिसने सबसे बड़ा और सबसे आधुनिक विमान वाहक पोत फूजियान लॉन्च किया है, तो चीन ने सबसे बड़ा और सबसे आधुनिक विमान वाहक पोत फूजियान लॉन्च कर दिया है। विश्व सिकल सेल जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है? 19 जून को विश्व सिकल सेल जागरूकता दिवस मनाया जाता है। फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो भारत में फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप का आयोजन किया जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2022 की थीम क्या थी? तो योगा फॉर ह्यूमैनिटी, ये आपकी अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2022 की थीम थी। हाल ही में इजराइल और जिस राज्य सरकार ने क्षमता निर्माण एवं एकीकृत जल संसाधन प्रबंधन में एक संयुक्त घोषणा पर हस्ताक्षर किया है, तो इजराइल, सोचो इजराइल के साथ हरियाणा ने इस घोषणा पर हस्ताक्षर किए हैं। जिसे भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मतलब आईआईटी ने सेप्टिक टैंक को साफ करने के लिए एक रोबोट विकसित किया है, तो सेप्टिक टैंक को साफ करने के लिए आईआईटी मद्रास ने एक रोबोट विकसित किया है। जिस देश में जी सेवन सम्मेलन किया जाएगा, जर्मनी में जी सेवन सम्मेलन है। जो देश एशियाई साइकिलिंग चैंपियनशिप 2022 में 27 पदक जीतकर शीर्ष पर रहा, तो साइकिलिंग चैंपियनशिप हुई थी एशियाई 2022, जापान इसको जीतकर नंबर 1 पर रहा, 27 पदक जीते थे जापान ने। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस कब मनाया जाता है? तो 23 जून को अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस मनाया जाता है। इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट की the global लिवेबिलिटी इंडेक्स 2022 के अनुसार जो शहर रहने के लिहाज से दुनिया का सबसे अच्छा शहर है वो कौन सा है? तो वियना रहने के लिहाज से दुनिया का सबसे अच्छा शहर बन चुका है। भारतीय महिला क्रिकेट टीम की जिस पूर्व कप्तान ने हाल ही में सभी खेल के प्रारूपों से संन्यास ले लिया है, तो रुमेली धर ने सभी खेल के प्रारूपों से संन्यास ले लिया है। वह एयरपोर्ट जो अक्षय ऊर्जा की जरूरतें पूरी करने वाला देश का पहला अंतर हवा, जो हवाई अड्डा बन गया है, अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, तो इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा हवाई अड्डा ये अक्षय ऊर्जा से जरूरतें पूरी करने वाला देश का पहला हवाई अड्डा बन गया है। जी ट्वेंटी की बैठक जम्मू कश्मीर के जिस वर, जम्मू कश्मीर जिस वर्ष होगी, तो जी ट्वेंटी की बैठक जम्मू कश्मीर में आपकी 2023 में होगी। विश्व बैंक ने जिस राज्य के पहाड़ी क्षेत्रों में वर्षा आधारित खेती को नई ऊंचाइयों पर ले जाने के लिए 1000 करोड़ रुपए की एक परियोजना को मंजूरी दे दी है, तो विश्व बैंक उत्तराखंड को 1000 करोड़ रुपए देगा जो पहाड़ी क्षेत्रों में वर्षा आधारित खेती होती है उसके लिए। जिस प्रमुख भारतीय अमेरिकी कानूनी विशेषज्ञ को अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने पूर्व सैनिक मामलों का विभाग में जनरल काउंसिल नियुक्त किया है, तो ये हमारे देश की हैं, देश की मतलब जो है एनआरआई अंजलि चतुर्वेदी, इसलिए इनका नाम याद रखना। भारतीय अमेरिकी कानूनी विशेषज्ञ हैं ये, इनको बनाया गया है पूर्व सैनिक मामलों में। पासपोर्ट सेवा दिवस कब मनाया जाता है? तो 24 जून को मनाया जाता है। जिस राज्य सरकार ने सर्दियों के मौसम में प्रदूषण बढ़ने की आशंका देखते हुए 1 अक्टूबर 2022 से 28 फरवरी 2023 तक शहर में ट्रकों और भारी वाहनों के प्रवेश पर रोक लगा दी है। <clears throat> तो दिल्ली सरकार ने प्रदूषण को देखते हुए शहर में ट्रकों और भारी वाहनों के प्रवेश पर रोक लगा दी है। हाल ही में जिस मंत्री ने निर्माण श्रमिक जिस मंत्री ने निर्माण श्रमिकों के कौशल विकास को बढ़ावा देने हेतु निपुण योजना की शुरुआत की है, तो निपुण योजना की शुरुआत हरदीप सिंह पुरी ने की है। जिस राज्य ने भारतीय बधिर क्रिकेट संघ द्वारा आयोजित पहली अंडर 19 टी ट्वेंटी राष्ट्रीय क्रिकेट चैंपियनशिप का खिताब जीत लिया है, तो आंध्र प्रदेश ने जीता है। वह खिलाड़ी जिसके द्वारा आगामी राष्ट्रमंडल खेलों में 27 सदस्यीय भारतीय एथलेटिक्स टीम का नेतृत्व किया जाएगा, तो नीरज चोपड़ा ने जो हमारे राष्ट्रमंडल खेल हुए थे उसमें 27 सदस्यीय टीम का नेतृत्व किया। अगला क्वेश्चन देखिए, रक्षा मंत्रालय <clears throat> और गृह मंत्रालयों ने अग्निवीरों के लिए 4 वर्ष की सेवा के बाद कितने प्रतिशत नौकरियों का आरक्षण दिया है? तो 10% लोगों को नौकरियों का आरक्षण मिला है। वह ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी जो वनडे इतिहास में 99 रन पर स्टंप आउट होने वाले दूसरे क्रिकेटर बन गए हैं, तो डेविड वार्नर। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? तो 21 जून को। हाल ही में जिस राज्य सरकार ने एन्नम ए एजुथम योजना लॉन्च की है, तो एन्नम एजुथम योजना तमिलनाडु राज्य सरकार ने लॉन्च की है। हाल ही में जिसने अंडर 15 एशियाई जूनियर स्क्वैश चैंपियनशिप में स्वर्ण जीता, तो अनाहत सिंह ने जीता। हाल ही में जिस शहर ने भारत के हाल ही में जिस शहर में भारत ने बिम्स्टेक प्रौद्योगिकी हस्ता, हस्तांतरण केंद्र की स्थापना को मंजूरी दे दी है, तो कोलंबो श्रीलंका में ये बनेगा।
वह खिलाड़ी जो हाल ही में टी ट्वेंटी अर्धशतक लगाने वाला सबसे उम्रदराज खिलाड़ी बन गया है, तो दिनेश कार्तिक सबसे उम्रदराज खिलाड़ी बन चुके हैं टी ट्वेंटी में अर्धशतक लगाने वाले। हाल ही में जिस देश के तट पर दुनिया का सबसे बड़ा पौधा खोजा गया है, तो ऑस्ट्रेलिया के तट पर दुनिया के सबसे बड़ा पौधा खोजा गया है। हाल ही में जिस देश की तेज गेंदबाज कैथरीन ब्रंट ने टेस्ट क्रिकेट से संन्यास ले लिया है, तो इंग्लैंड की तेज गेंदबाज थी ये। वर्ल्ड रिफ्यूजी डे कब मनाया जाता है, तो 20 जून को। जिस देश को financial action task force T F A T F की ग्रे लिस्ट में बरकरार रखा गया है, तो पाकिस्तान को। विश्व कछुआ दिवस कब मनाया जाता है, तो विश्व कछुआ दिवस ये आपका 23 मई को मनाया जाता है। दोस्तों ये आपका पार्ट वन है, इसका पार्ट टू भी जल्दी आ जाएगा। वीडियो लंबा हो रहा था इसलिए हम इसको दो पार्ट में बना रहे हैं। जिस जिसको वीडियो पसंद आया है प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों आपके लिए हमने करंट अफेयर्स की पीडीएफ तैयार की है, केवल पचास रुपए में आपको बहुत सारे क्वेश्चन मिलेंगे। इसमें आपको वर्तमान में कौन क्या भी मिलेगा, सीएम की लिस्ट मिलेगी, ब्रांड एम्बेसडर की लिस्ट मिलेगी, पिछले एक साल के 400 करंट अफेयर्स मिलेंगे, पिछले दो साल के 400, टोटल 800 करंट अफेयर्स ये और दो सौ क्वेश्चन वो, करीब 1000 से ज़्यादा क्वेश्चन है करंट अफेयर्स से रिलेटेड। जिस जिसको ये पीडीएफ चाहिए सिर्फ पचास रुपये में आपको मिल रही है। आप करंट अफेयर्स की बुक लेने जाएंगे तो आपको पचास सौ रुपये में पड़ेगी। पीडीएफ बिल्कुल लेटेस्ट अपडेटेड है, मिलेगी आपको। जिसको पीडीएफ चाहिए नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क करें। जीके की भी दस हज़ार जीके एमसीक्यू सिर्फ निन्यानवे रुपये में उसकी भी पीडीएफ है, उसके लिए भी व्हाट्सअप कर सकते हैं दिए गए नंबर पर। बात कर लीजिए, कॉल करके आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। अधिक जानकारी के लिए नीचे दिए गए नंबर पर कॉल जरूर कर लीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो, बहुत बहुत धन्यवाद।